kanpur में 2 और 3 जुलाई की रात एक डीएसपी, दो सब इंस्पेक्टर समेत यूपी police के आठ अधिकारियों की एक police रेड के दौरान हत्या कर दी गई। इस हत्या का आरोप kanpur के shivli इलाके के bikru गांव के रहने वाले gangster vikas dubey पर है। don vikas dubey का मैंने 2006 में इंटरव्यू किया था। हमारा एक साप्ताहिक कार्यक्रम था रेड अलर्ट, जो स्टार न्यूज़ पर शनिवार को प्रसारित होता था। इसका रिपीट टेलीकास्ट रविवार को सुबह व बुधवार को होता था। नमस्कार, मेरा नाम shailesh kumar है और आप देख रहे हैं NationalDefence. आगे बढ़ने से पहले मैं गुजारिश करना चाहता हूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो Subscribe कीजिए, साथ ही घंटी बजाइए। तो don नाम से एक एपिसोड करना चाहता था जिसके लिए मैंने kanpur को चुना। मकसद था ऐसे नामी गिरामी अपराधियों के चेहरे सामने लाना जो दौलत और शोहरत के लिए गुनाह की दुनिया में कदम रखते हैं और या तो वो फिर एक ना एक रोज़ किसी दूसरे gangster की गोली से गैंगवॉर में मारे जाते हैं या फिर एनकाउंटर में police की गोली से। तो मैंने kanpur के कुछ गैंगस्टर्स की लिस्ट बनाई। इस पहली लिस्ट में vikas dubey का कहीं नाम नहीं था। सबसे पहली story में धीरज चड्डी नाम का एक अपराधी का नाम था। वो फरार था उस वक्त, police उसे ढूंढ रही थी। मैंने सूत्रों के माध्यम से धीरज चड्डी का पता लगाया। उससे पहले मैंने फ़ोन पे बात की। मुझे आज भी याद है, मैंने धीरज चड्डी से कहा, लाइटर when में कहा कि तुम मेरे रेड अलर्ट की पहली story के हीरो होगे, तुम अपने बाल नहीं कटवाना और जब कैमरे पे आओ तो तिलक लगा लेना, जैसा तुम अक्सर लगाते हो। Actually Dheeraj Chaddi back in 2006 was like a cowboy, a chocolatey face, flamboyant, uh, who killed his own friend for his sister-in-law. उस पर उस वक्त तकरीबन तैंतीस केस थे। When I reached Kanpur, Dheeraj Chaddi reached one hotel with his armed associates. सभी के पास ख़तरनाक प्रोहिबिटेड वेपन्स थे। वहाँ बातों बातों में उसने अपने अपराधों का कच्चा खुलासा किया। फिर जब इंटरव्यू की बात आई तो लगा आ, होटल की जो पावर है आ, वो हमारी जो कैमरा लाइट्स हैं वो एक एक हज़ार वाट्स की थी, कई सारी लाइट्स थी, आ, उसका लोड नहीं ले पाएगा। तो धीरज चड्डी ने प्रस्ताव रखा कि क्यों ना आप मेरे फार्म हाउस पर चलें, मेरी लोकेशन पर चलें। तो मैंने मेरी टीम से बात की तो मेरे सिनेमाटोग्राफर ने कहा कि सर यहाँ से अच्छा तो फार्म हाउस की लोकेशन बहुत बेहतर रहेगी। बहरहाल हम धीरज चड्डी की कार को फॉलो कर रहे थे और हमारे पीछे उसकी कई सारी कारों का काफिला था, उसमें हथियारबंद लोग थे। सेटअप होते होते रात के दस बज गए। धीरज चड्डी ने खाना मंगाया, हम लोगों ने खाना खाया, उसने भी खाना खाया, हमारे उसके साथियों ने कहा। रात के बारह बजे कैमरा, लाइट, साउंड्स टेस्ट करके हम धीरज चड्डी का इंटरव्यू करने के लिए बस कैमरा रोल ही करने वाले थे कि अचानक धीरज चड्डी का फ़ोन रिंग करने लगा। उसने कैमरामैन की तरफ देखकर फ़ोन अटेंड करने की इजाज़त मांगी। फ़ोन पर नंबर देखकर उसने कॉलर माइक निकालकर असिस्टेंट को दे दिया और जो दूर जाकर वो बात करने लगा। पाँच मिनट बाद वो मेरे पास आया और कहने लगा, सर मैं ये इंटरव्यू नहीं दे सकता। मुझे सुनकर बड़ा अटपटा लगा। मैंने कहा, भाई क्या हुआ, अभी तो हम इंटरव्यू शुरू ही करने वाले थे। तो कहने लगा, मेरे एडवोकेट का फ़ोन आया था, वो कह रहे थे कि अगर तुम मीडिया में हाईलाइट हो गए या इस चैनल को इंटरव्यू दे दिया तो police तुम्हारा इनकाउंटर कर सकती है। तो मैंने कहा, वो तो police वैसे भी कर सकती है, तुमने गुनाह जो इतने किए हैं, ऊपर से फ़रार हो, इंटरव्यू दे दो, फिर कानून के आगे सरेंडर कर देना। But Dheeraj Chaddi completely chickened out. मैं थोड़ा नाराज़ भी हुआ, तो वो मुझे मनाने लगा। आखिरकार मुझे कहने पड़ा, मैं तो don समझकर तुम्हारा इंटरव्यू करना चाहता था धीरज चड्डी, लेकिन तुम तो गली के गुंडे की तरह बिहेव कर रहे हो, तो मेरे एपिसोड में मैं तुम्हें वही अहमियत दूंगा। इतना कहकर मैं मेरी टीम के साथ अपने होटल वापस आ गया। अब सबसे बड़ी चुनौती थी कि कैसे एपिसोड को खड़ा किया जाए। अपने बॉस को, अपने एडिटोरियल बॉस को प्रॉमिस करके kanpur आया था कि कुछ हाई रेटिंग, टीआरपी में हाई रेटिंग एपिसोड करके आने वाला हूँ। बॉस को नहीं बॉस को नहीं मालूम था कि मैं कौन-कौन से क्रिमिनल्स अपने एपिसोड में लेने वाला हूँ। बस यही एक अच्छी बात थी। मेरे पास रात का वक्त था और एक नए don को ढूंढना था। तो हार मानने वालों में से तो मैं था नहीं। रिपोर्टर्स वैसे भी इतनी जल्दी हार नहीं मानते। चुनौतियों का डट कर सामना करना ही तो सीखा है जर्नलिज्म की इस फील्ड में। सो रात को आ, मेरे कौन कौन से सूत्र जाग रहे होंगे ये सोचकर कुछ सूत्रों को मैंने फ़ोन लगाया और उनसे बात की। आ, इनमें कुछ आ, जो सोर्सेज थे वो police वाले भी थे। चूँकि क्राइम शो था तो मैं आईजी police, डीआईजी और एसएसपी को इंटरव्यू के लिए दिल्ली से ही लाइन अप करके आया था। शूटिंग में police का मुझे पूरा सहयोग हमेशा रहता था। इत्तेफाक से एसएसपी पीसी मीणा आ, मेरा पुराना परिचय था उनसे, क्योंकि वो एसएसपी बुलंदशहर भी रह चुके थे। तो जब सूत्रों ने बताया कि आप vikas dubey को इंटरव्यू कर लीजिए, वो यहीं kanpur में हैं, तो बड़ा अच्छा लगा। उस वक्त उस पर तकरीबन 45 मामले थे और मुझे बताया गया ज़मीन के लिए उसने अपने कॉलेज प्रिंसिपल की हत्या कर दी थी। 2001 में police स्टेशन के अंदर बीजेपी नेता संतोष शुक्ला की हत्या का आरोप भी vikas dubey पर लगा। तो ऐसे ही don को तो मैं ढूंढ रहा था जो दौलत और शोहरत के लिए गुनाह की दुनिया में आया हो।
मुझे मालूम हुआ कि vikas dubey यूपी police का most wanted है। जहाँ तक मुझे याद आता है, उस वक्त 2006 में vikas dubey सहारनपुर में पाँच किलो डोडा पोस्ट के साथ घायल अवस्था में पकड़ा गया था। उसके पैर में कुछ चोट लगी थी और कुछ ही दिन बाद वो जमानत पर छूट कर kanpur के shivli विधानसभा क्षेत्र के bikru गांव, जो उसका घर है, वहां आ गया था। जहाँ तक मुझे याद है, सुबह मैंने उसके किसी साथी को फ़ोन लगाया था, फिर उसने मेरी बात vikas dubey से कराई। उसके कुछ ही घंटों के बाद मेरी टीम के साथ मैं एक लोकल स्ट्रिंगर के साथ vikas dubey के घर पर था। यहाँ दिन के वक्त का मंजर, जो रात का धीरज चड्डी और उसके हथियारबंद साथियों के साथ फार्म हाउस का मंजर था, उससे बेहद अलग था। यहाँ माहौल निहायत ही खामोश, रहस्यमयी और ख़तरनाक था। vikas dubey के घर तक पहुँचने से पहले ही मुझे एहसास हो चुका था कि मैं और मेरी टीम कई सिक्योरिटी लेयर से गुजर चुकी हैं। अंत में हमें घर के बाहर ही रोक दिया गया। हर जगह जो लोग थे, उसके हथियारबंद लोग थे। हमारी आवभगत की गई, बिठाया गया। उस वक्त घर बहुत पुराना सा था, अभी जैसा नया नहीं था जिसको police ने तोड़ा है। लग नहीं रहा था कि ये किसी don का घर होगा। बहरहाल कुछ देर बाद हमें अंदर बुलाया गया। vikas dubey सामने था, बातचीत का दौर शुरू हुआ। इस बीच मैंने कैमरामैन को कहा कि आप सेटअप कर लीजिए। जहाँ तक मुझे याद है वो कमल नेगी थे। बहुत ही कम उम्र में जो कमल नेगी हमारे कैमरामैन थे वो दुनिया छोड़कर चले गए। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे। प्रोग्रामिंग सेटअप में काफ़ी वक्त लगता है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं उस वक्त हमारी जो कॉलेज गाड़ी होती थी लाइट्स और इक्विपमेंट से भरी रहती थी। जिस vikas dubey को 2006 में मैंने देखा था, उसे देखकर अच्छे अच्छों के शरीर में सिहरन पैदा हो सकती थी। देखने में वो नॉर्मल स्मार्ट सा नौजवान दिखता था, लेकिन उसकी आंखों में झांको तो ख़तरा दिखता था, एक डर था। अजीब से आई लुक्स थे vikas dubey के। उसकी पर्सनालिटी काफ़ी डराने वाली थी, ट्विस्टेड थी, लेकिन वो मुझसे बहुत ही ज़्यादा इज्जत से पेश आ रहा था। भाई साहब कहकर बात कर रहा था। मैं तो आए दिन अपराधियों से मिलता रहता था तो मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लगता था। लेकिन आ, अगर कोई आम आदमी मिले और vikas dubey उसे डराना चाहे तो सिर्फ आंखों से ही डरा सकता था। ऐसी पर्सनालिटी थी vikas dubey की। जिस वक्त मेरी मुलाकात vikas dubey से हुई, उसने सिर के बाल पूरे मुड़ा रखे थे, उसके पैर में चोट थी। इंटरव्यू में vikas dubey ने क्या कहा उसके कुछ अंश आप ABP news और जो पहले स्टार न्यूज़ था और news 24 दोनों चैनलों पर देख रहे होंगे। आ, मैं कोशिश करूँगा इन दोनों स्टोरीज़ के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँ। चौदह साल पुरानी स्टोरी है, पंद्रह साल पुरानी। vikas dubey ने अपने इंटरव्यू में police के ख़िलाफ़ कुछ नहीं बोला था उस वक्त, वो police की तारीफ़ कर रहा था। फिर ऐसा क्या हुआ कि चौदह साल के बाद उस पर अब आठ police वालों के नरसंहार के आरोप लग रहे हैं। क्या आप vikas dubey की पूरी हकीकत जानना चाहते हैं? अगर हाँ तो कमेंट बॉक्स में लिखिए।
अगर इस story को कल तक मैं मानता हूँ एक लाख से ज़्यादा लोग देखते हैं तो मैं आपको vikas dubey की हकीकत बताऊंगा, ऐसी हकीकत जो आपको कहीं नहीं मिलेगी। साथ ही बताऊंगा कि police वाले जो उसे ढूंढ रहे हैं क्या वो उसे ढूंढ पाएंगे या नहीं, कहाँ छुपा होगा vikas dubey. मैं कर्तव्य निष्ठा में शहीद पुलिसकर्मियों Devendra Kumar Mishra ji, deputy superintendent of police, Mahesh Chandra Yadav ji, station officer Shiv Shivrajpur police station जो है, Anoop Kumar Singh sub inspector, Nebulal ji जो सब इंस्पेक्टर थे, Sultan Singh ji constable, Rahul Kumar ji constable, constable Jitendra Pal ji, Bablu Kumar ji जो कांस्टेबल थे जो शहीद हो गए, उनको नमन करता हूँ। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे व उनके परिवार को ये दुख सहने की शक्ति दे। साथ ही जो घायल police कर्मी हैं मैं उनकी जल्दी स्वास्थ्य लाभ की कामना करता हूँ। आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। NationalDefence को सब्सक्राइब कीजिए, इस story को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। अगली story में हम बहुत जल्द मिलते हैं। नमस्कार।
Subscribe and press bell icon. Never miss another update.